पार्टनर्शिप के साथ किया जाए या कई सारे लोगों के टीम बना के किया जाए लेकिन मेरे पापा ना चाहते हैं कि तू खुद ओनर्शिप करें मतलब कि लोगों को बस ऐसा एंप्लॉई रख और ये काम कर तो इसमें मुझे क्या करना चाहिए मेरा सुझाव दो तीन चीज़ हैं सबसे पहले तो जब मैं अपनी कंपनी शुरू कर रहा था मुझे कई लोगों ने कहा कि रितेश आपके फैमिली मानेगी मेरे जो पहले इंजल इंवेस्टर्स थे उन्होंने एक्चुली कहा कि मुझे आपके फादर से मिलना है कि वो आपको काम करने देंगे आपको कॉलेज भेज़ देंगे बीच में हमारे इंवेस्टर्सवंक में तो सबसे पहला मेरा सुझहाव ये है कि आप अगर पार्टनर्स लेकी आएँगी या team लेके आएंगे या clients लेके आ रहे हैं तो उन्हें आपको convince करना पड़ेगा तो आप ये समझे है कि आपका पहला client या पहला partner जो है आपके father है आपको अपने father को convince करना पड़ेगा ये कहने के लिए कि आपको partner लेकर कर आना है charity begins at home ये पहला है दूसरा आप अपने father को एक बार जब convince कर लीजिए पैरली आपको अच्छा partner खोजना पड़ेगा क्योंकि आपके father भी अगर कहेंगे किसी को partnership में ले आने के लिए तो उनको जरूरी है कि वो अच्छा partner आए जो कि आके अपना business को 2x करे यानि एक और एक 11 हुआ तो 10% देने में हर्जा नहीं है क्योंकि दोनों ही आगे बढ़ेंगे और तीसरा जो मेरा सुझाव है कि आपके business को जो है आप एक ये बताईए कि कितना बड़ा आप बना सकते हैं अगर आप अपने partners को साथ लेकर के हैं जैसे कि शुरुआत में अगर आपका मान लीजे आपने फादर कहा कि दिखिए आज जो मेरे फिलार डेकरेशन का काम है साल का कितना हो जाता होगा आपका turnover लगबग अब तो फिलार एक्चुली क्या अभी तो सिर्फ शॉप है इससे क्या है कि मैं चाहता हूं कि मतलब जब मेरे पास partners हो जाएंगे तो किसी wedding के wedding decoration हो गया या birthday के decoration हो गया इनका हम online purpose से भी वो काम कर सकते हैं order ले सकते हैं हाँ जी all over दिल्ली या कर सकते हैं और बाकी तो supply तो all over एंडियरियम करते हैं तो सिर्फ दिल्ली दिल्ली में 10,000 से जाधा शादी होता है अगर आपको वो business करना है तो आपको यह सोचना चाहिए कि उसके लिए आपको कौन सी skills चाहिए आपको skills चाहिए कोई wedding industry से हो जिसके पास ability हो कि सारी wedding halls में उनकी जान पहचान हो जो आपको flowers दिला सकें आपको skills चाहिए flower sourcing में कि आपकी margin तभी बनेगी जब आपको flowers सही rate पे मिले और तीसरा आपको management चाहिए कि शादियों में अगर time पे फूल नहीं लगा या फूल नहीं लगा तो आपकी negative marketing हो सकती है लोग कह सकते हैं इनसे फूल मत लीजेगा शादियां में थोड़ा risk होता है और साथ में आप एक plan बनाई है कि मेरे को अगले पांदस साल के अंदर में दिल्ली में हर साल 500 यह हजार शादियों में you know flower decoration करना है मुझे लगता है कि आपके father साथ जरूर मानेंगी यहां पर यह सवाल इतना important नहीं है कि आपको partners को लेकर के आना है या किसी employee को on board करना है important यह है कि आपकी vision क्या है जैसे यह कह रहे है ना